Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फोर देखेंगे अब हम exercise 10.2 का। फर्स्ट पार्ट क्या कहता है, जीरो से वन इंटीग्रेट करना है, x इंटू ई की पावर एक्स स्क्वायर है dx। तो यहाँ क्या करना होगा, देखिए हमने सब्स्टिट्यूशन मेथड से जैसे नाइन्थ चैप्टर में आपको समझाया ऐसे ही इसमें करेंगे, पहले पुट करेंगे उसके बाद इंटीग्रेट करेंगे हम, ठीक है। लेकिन इसमें एक बात का ध्यान रखना है कि ये जो लिमिट्स हैं वो x के अकॉर्डिंग है फिलहाल, जब आप पुट करेंगे तो उसके अकॉर्डिंग आपको चेंज करनी पड़ेगी। बहुत से स्टूडेंट्स भूल जाते हैं, इस बात को विशेष ध्यान रखना है। और यहाँ पे देखें तो पुट करने की अगर बात है, ये बिना पुट के तो होगा भी नहीं। कभी आप सोचे कि इस पे फर्स्ट ये u इंटू we हम पढ़ के ये भी तो आ रहे हैं u इंटू we, किसी के माइंड में ये भी बात आ सकती है, तो फर्स्ट सेकंड मान के क्या नहीं कर सकते? बिल्कुल नहीं कर सकते भाई। जब तक उसमें भी हमने क्या करना होता है, पुट करना होता है, जितना आप कर सकते हैं उतना हमने सोल्व करना है, उसके बाद ही आप फर्स्ट सेकंड मान के क्वेश्चन को करते हैं। ऐसा नहीं है कि ई की एक्स स्क्वायर का Integration करने बैठ जाए, ऐसा नहीं होगा, कहीं भी हमने नहीं पढ़ा है। खाली ई की पावर एक्स होता तो आप यहाँ खाली ई की पावर एक्स होता, स्क्वायर नहीं होता, तो इसको फर्स्ट सेकंड मान के क्वेश्चन को कर लेते, ठीक है। अब इसमें बताएं तो क्या करेंगे हम, एक्स स्क्वायर को ही पुट कर लेंगे। पुट करें आप एक्स स्क्वायर को टी, तो डिफरेंशिएट करें विद रिस्पेक्ट टू एक्स, क्योंकि अब इसको टी के रूप में बनाना है, तो ये क्या हो जाएगा, एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे तो two x is equal to t का एक्स के रिस्पेक्ट में d t by d x आएगा, वो डी एक्स इधर लिख लेते हैं, मल्टीप्लाई में आ जाएगा, इसके डिवाइड में वो इधर आ जाएगा। अब यहाँ पे x और dx को तो आप ये टू इसको नहीं चाहिए, तो कहाँ आ जाएगा, dt के अपॉन में आ जाएगा, dt by two. अब हम लिमिट भी चेंज कर लेते हैं। जब आप देखो I is equal to, मैं यहां लिख लेता हूं Integration ऑफ, लिमिट नहीं लिख रहा हूं फिलहाल। यहाँ पे देखिए तो x और dx की जगह तो हम क्या लिख लें भाई, dt by two, तो dt by two constant है, इसको तो बाहर लिख लें। और e की एक्स स्क्वायर है तो e की एक्स स्क्वायर को क्या माना है हमने, t, ठीक है। तो इसमें तो फर्स्ट सेकंड मानने का चक्कर ही खत्म हो गया अब तो, ठीक है, दूसरी कुछ है ही नहीं। तो अब बात आती है इसकी लिमिट की। तो लिमिट देखो, अब लिमिट कैसे कर लेंगे, व्हेन यहां अगर हम बात करें लिमिट की, तो व्हेन जब x जीरो है तो t कितना, t is equal to, जब x जीरो है, जब x जीरो था तो t कितना, इसमें रख दो भाई, x जीरो था तो t कितना, वैल्यू जीरो आई t की भी। और व्हेन जब x की वैल्यू कितनी थी, वन, x कितना था वन, तो t कितना भाई, क्योंकि t के अकॉर्डिंग बनानी है ना अब लिमिट, ये विशेष ध्यान रखना है, ये भूल जाते हैं स्टूडेंट्स और मिस्टेक हो जाती है भाई खाम खा की। तो t कितना भाई, देखो x वन है तो वन का स्क्वायर वन ही आएगा, तो t की वैल्यू कितनी आई वन, यानी कि लिमिट क्या आई, जहां जीरो है वहां आपने जीरो लिखना है और जहां वन था वहां आपने वन ही लिखना है, ठीक है, x की जगह, यानी कि जीरो से वन, अब भी जीरो से वन है, इसमें भी जीरो से वन, इसमें तो चलो सेम हो गई, लेकिन ऐसा नहीं है हर क्वेश्चन में ये सेम रहेगी, ये ध्यान रखें आप, ठीक है। तो जीरो से वन हो गई लिमिट। अब इसको इंटीग्रेट कर दें आप, तो e की पावर, e की t का Integration e की t होगा, जीरो से वन इस पे लिमिट अप्लाई करेंगे, वन बाई टू ई की टी, टी यानी कि वन माइनस ई की power zero, upper limit minus lower limit one by two, यहां से क्या आ गया ई, ई की पावर जीरो वन, तो ये क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा भाई। ये था आपका फर्स्ट पार्ट। अब इसका सेकंड पार्ट देखते हैं। देखो यहां बात करें तो अपने को इंटीग्रेट करना है जीरो से one x into under root of one minus x square d x. देखिए आप चाहें तो पूरे अंडर रूट को उठा के टी मान लेंगे, ठीक है, या फिर आप देखो यहां क्लियरली दिख रहा है एक्स दिख रहा है, तो आप एक्स स्क्वायर को अगर आप पुट करेंगे, डिफरेंशिएट करेंगे तो टू एक्स डी एक्स आएगा, तो टू को तो हम सेट कर देंगे, तो एक्स डी एक्स मिल रहा है कि नहीं मिल रहा, मिल रहा है, तो हम क्या करेंगे एक्स स्क्वायर को पुट करेंगे। उससे बेटर क्या दिख रहा है हमें, वन माइनस एक्स स्क्वायर को पुट कर ले, क्योंकि कॉन्स्टेंट का डिफरेंशिएशन तो जीरो होने वाला है, तो हम वन माइनस एक्स स्क्वायर को क्यों ना पुट कर ले टी, तो करो पुट कर ले वन माइनस एक्स स्क्वायर को टी पुट करोगे तो यहां क्या हो जाएगा डिफरेंशिएशन इसका जीरो और इसका माइनस टू एक्स आ जाएगा, और डी टी बाय एक्स के रिस्पेक्ट में d t by d x आएगा, वो यहां लिख लेता हूं। तो एक्स डी एक्स को आप क्या लिख लेंगे minus one by two d t. Clear है। अब लिमिट भी चेंज कर लेते हैं भाई। व्हेन बात करें हम व्हेन, ये किसके अकॉर्डिंग थी, एक्स के अकॉर्डिंग। व्हेन एक्स जब जीरो था, जीरो था तो टी कितना होगा, अब एक्स जीरो है तो टी कितना, देखो जीरो है तो यहां रख लें इसके अंदर, तो टी की वैल्यू आई वन, टी की वैल्यू कितनी आई वन, देखो चेंज हो गई ना। और व्हेन एक्स की वैल्यू कितनी, जब एक्स की वैल्यू थी वन तो टी कितना, तब टी कितना, एक्स की वैल्यू वन है तो वन का square one, one minus one zero, t कितना आया फाइनली जीरो। क्लियर है। तो I is equal to बात करेंगे तो यहां लिमिट अब क्या बन जाएगी, यहां लिखेंगे वन से जहां जीरो था वहां वन लिखना है और जहां वन था वहां क्या लिखना है जीरो। क्लियर है भाई। वन से जीरो, जीरो से वन, ऐसे लिमिट हो सकती है, कोई दिक्कत नहीं है, जीरो से जीरो नहीं होगी। ठीक है। अब यहां पे देखो, यहां देखें तो x और dx, यहां x और dx को तो आप क्या लिखेंगे minus one by two d t, तो minus one by two d t लिख दिया। और इसकी बात करें, इसको क्या माना है हमने, t माना है, तो अंडर रूट ऑफ टी बन गया ये। क्लियर है। अब ये क्या हो जाएगा माइनस वन बाई टू यहां है, इसका Integration, t का Integration क्या है, t की वन बाई टू का वन बाई टू में एक ऐड करेंगे थ्री बाई टू, ठीक है, थ्री बाई टू, और थ्री बाई टू नीचे भी आना है तो, तो पलट के आएगा तो टू बाई थ्री आ जाएगा। इसको बाहर ही लिख लेता हूं क्योंकि कांस्टेंट पे लिमिट का प्रभाव पड़ना नहीं। वन से जीरो, अब टू से टू कट गया, क्या है यहां से माइनस वन बाई थ्री, इस पे लिमिट अप्लाई करें तो जीरो की पावर वन बाई जीरो की पावर थ्री बाई टू जीरो ही होना है, और वन की पावर थ्री बाई टू वन ही आना है, तो यहां से माइनस वन बाई थ्री और ये तो जीरो हो गया, ये यहां से माइनस का वन आया, कितना आया माइनस का वन, तो इंटू में माइनस का वन आएगा, माइनस माइनस हो गया प्लस वन बाई थ्री आ जाएगा।
प्लस का वन बाई थ्री, यही क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन को आप ऐसे भी कर सकते थे, under root of one minus x square को इसकी बजाय आप पुट करते इसको टी, फिर स्क्वेयरिंग बोथ साइड करते, ठीक है, फिर डिफ्रेंशिएट करते, इसका जीरो, इसका minus two x is equal to, पहले तो टी स्क्वायर का टू टी लिखते, फिर टी का d t by d x, वो डी एक्स इधर ले आते, टू से टू कट जाता और फिर इसको सेट करते, तब भी क्वेश्चन आप कर सकते थे। ठीक है भाई, आपकी मर्जी है, चाहे आप इसको पुट कर लेना, चाहे ऐसे पुट करके कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, ये थे आपके फर्स्ट और सेकंड पार्ट, आप नोट कर लेंगे स्टूडेंट्स। अब इसका थर्ड पार्ट देखिए भाई, वन से टू इंटीग्रेट करना है x into under root of three x minus two d x, इसको इंटीग्रेट करेंगे तो जैसे पिछले क्वेश्चन में बताया हमने, आप अंडर रूट समेत ही पुट कर लेंगे हम इसको। देखें तो क्या बनेगा, three x minus two under root समेत अगर मैं पुट कर लूं इसको टी, तो स्क्वेयरिंग बोथ साइड करेंगे तो यहाँ three x minus two is equal to t square हो गया। ठीक है, अब इसको डिफ्रेंशिएट कर दे with respect to x both side, तो इसका यहां से क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, टू का हो गया जीरो, ये टू टी लिखेंगे, फिर टी का करेंगे तो d t by d x आएगा, वो डी एक्स मैं इधर लिख लेता हूं। ठीक है, ये थ्री यहां नहीं चाहिए तो इसको उधर भेज दें, तो डी एक्स की वैल्यू क्या आ गई, two by three t d t. Clear. अब यहाँ पे लिमिट भी सेट कर लें, व्हेन ये लिमिट की अगर बात करें तो ये किसके लिए थी, एक्स के लिए। When x is equal to one तो टी कितना भाई, एक्स अगर आपका वन है तो टी कितना, यहां से फाइंड आउट करेंगे आप, एक्स वन है तो three minus two one, one का अंडर रूट वन, तो टी की वैल्यू वन आई। और when x is equal to, जब आपका टू है तो टी कितना, एक्स टू है तो देखो तीन दूनी छह, छह में से दो गए चार, चार का अंडर रूट दो। क्लियर। अब यहां पे वापिस आ जाएं तो I is equal to क्या बन जाएगा, integration ऑफ वन से टू है तो जहां वन है वहां टी भी वन वन, ठीक है, और जहां एक्स टू है वहां टी टू, वन से टू एक्स डी एक्स। देखो अब एक्स को लिखना पड़ेगा, यहां हमें क्या करना पड़ेगा, यहां एक्स की वैल्यू देनी पड़ेगी, तो एक्स की वैल्यू कहां से निकालेंगे, इससे। तो यहां से अगर x की बात कर लें तो x क्या आ जाएगा, t square plus two by three, पूरे के अपॉन में आएगा थ्री, तो यहां लिखे t square plus two upon three, लिख लिया भाई। ये अंडर रूट ऑफ ये, इसको क्या मान रखा है, टी, और फिर आया dx, dx की वैल्यू क्या है, ये निकाल रखी है हमने two by three into two by three t d t. Clear है यहां तक। अब आगे देखते हैं, देखो टू बाई थ्री यहां से और ये थ्री, ये तो कांस्टेंट है, इनको तो बाहर ले लें, तो ये क्या आ गया, I is equal to two by nine आ गया भाई।
देखो आप दो ये रहा, तीन तीन नौ, और यहाँ पे वन से टू चल रही है और ब्रैकेट के अंदर क्या है t square plus two plus two, और इसके इनटू में क्या है टी और t, t square, t square है इसके इनटू में डी टी। इस टी स्क्वायर को अंदर मल्टीप्लाई करें, उसके बाद में फाइनल इंटीग्रेट करेंगे, अभी नहीं करना है, ठीक है। <clears throat> यहाँ पे वन से टू, ये क्या हो जाएगा टी की power four plus two t square d t. अब इसको इंटीग्रेट कर दें हम तो टू बाई नाइन ओवरऑल बाहर चल रहा है, यहाँ क्या हो जाएगा टी की पावर पांच अपॉन पांच प्लस टू टी की पावर थ्री बाई थ्री आएगा, हो गया इसका integration. और लिमिट अप्लाई करेंगे वन से टू, तो पहले अपर लिमिट अप्लाई कर दें टू बाई नाइन, यहाँ पे क्या हो जाएगा टू की power five by five plus two by three two की पावर थ्री, सॉरी हाँ ठीक है, टू टी की जगह टू रख लिया ना, इसकी पावर थ्री माइनस, अब लोअर लिमिट अप्लाई करें तो वन की power five by five plus two by three और वन की इंटू वन की पावर थ्री, ठीक है, ये बंद और ये बंद, क्लियर भाई। कुछ नहीं, बस अपर लिमिट रखनी है जहां भी टी दिखे, और फिर minus of lower limit, minus जब लगाओ तो ब्रैकेट जरूर लगा लेना ताकि मिस्टेक ना हो। अब इसको सिंप्लीफाई कर दें तो टू बाई नाइन तो ओवरऑल बाहर चल रहा है, यहां देखें तो दो की पावर पांच कितना हो जाएगा बत्तीस, कितना हो जाएगा दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, थर्टी टू बाई फाइव ही बनेगा, प्लस ये कितना बन जाएगा दो की पावर तीन ये रहा दो ये रहा, सोलह बनेगा भाई, सिक्सटीन बाई थ्री यहां से बन गया, माइनस इसमें इसको भी खोल लें तो ये कितना बन गया यहाँ से वन की पावर फाइव, वन ही आएगा by five, plus minus minus का, और यहाँ से टू बाई थ्री आ जाएगा। अब इसको सिंप्लीफाई करें तो एलसीएम ले लें भाई, टू बाई नाइन इसका एलसीएम ले लें तो कितना आ जाएगा फिफ्टीन एलसीएम आ गया, तो पाँच तीन पंद्रह, तीन तीन दूनी छः और तीन तीन नौ, प्लस तीन से करेंगे तीन पंजे पंद्रह, पाँच सोलह पंजे अस्सी, माइनस पाँच तीन पंद्रह और तीन पंजे पंद्रह, पाँच दूनी दस, तो यहां से कितना आ गया आपका टू बाई नाइन, और ये छियानवे और अस्सी, नौ और आठ सत्रह, एक सौ छिहत्तर में से तेरह जाएंगे तो कितने बच गए एक सौ तिरसठ, one sixty three by fifteen. Clear भाई। अब एक सौ तिरसठ को हम क्या कर देंगे दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो तीन दूनी छह, छह दूनी बारह, और ये कितना हो गया एक दूनी दो और एक तीन, और पंद्रह निम्मा एक सौ पैंतीस होता है भाई, ठीक है, पंद्रह निम्मे एक सौ पैंतीस। और कुछ कट रहा है इसमें तो कट रहा है तो काट लें अगर कटता है तो, अदरवाइज यहीं पे छोड़ देंगे। देखो अगर हम देखें ये तो छः दो आठ, आठ और तीन ग्यारह, तीन से तो नहीं कटेगा भाई, यही बस इतना ही छोड़ देंगे इसको, यही क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा भाई। ये था आपका थर्ड पार्ट, आप नोट कर लेंगे स्टूडेंट्स।
अब इसका फोर्थ पार्ट देखिए भाई, इंटीग्रेट करना है जीरो से one two x upon five x square plus one d x को। तो हम कैसे करेंगे इसको इंटीग्रेट? देखें ये जो भी क्वेश्चंस आ रहे हैं ये 9.2 में हम आपको पढ़ा चुके हैं, बाई सब्स्टिट्यूशन मेथड से हमने आपको सभी बताए हैं, हम पहले ही बता रहे हैं, बस रिवीजन ही चल रहा है। यहाँ पे क्या है, ऊपर x दिख रहा है अपने को, कांस्टेंट को तो हम बाहर ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो एक्स स्क्वायर को अगर आप पुट करते हैं तो डिफ्रेंशिएट करेंगे तो टू एक्स आएगा, ठीक है। तो x दिख रहा है अपने को ऊपर, x dx आएगा, आने वाला है। तो हम एक्स स्क्वायर की बजाय और ज्यादा बेटर करें तो फाइव एक्स स्क्वायर को मान लें, क्योंकि फाइव को तो हम सेट कर देंगे, और प्लस वन को मान लिया जाए, यानी पूरे को अगर मान लें तो अपना काम बन जाएगा। जो नीचे दिख रहा है इसको पुट कर लें, पुट करें five x square plus one को टी पुट कर लें, तो डिफ्रेंशिएट करेंगे तो कितना हो गया, टेन एक्स हो गया, वन का हो गया zero, is equal to t का एक्स के रिस्पेक्ट में d t by d x आएगा, वो डी एक्स यहाँ आ जाएगा भाई, क्लियर। अब हमने तो एक्स डी एक्स को लिखना है, तो एक्स डी एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, d t by ten, d t by ten. और ये जो टू दिख रहा है क्वेश्चन में, इसको हम यहाँ की बजाय यहाँ लिख सकते हैं, ठीक है। आप एक अगला स्टेप बना लेना, जो क्वेश्चन दिया था उसका ये अगला स्टेप है, ये मान लिया आप, ठीक है। अब आगे अगर देखें तो अब लिमिट भी चेंज कर लेते हैं। व्हेन ये किसके अकॉर्डिंग था, ये x के अकॉर्डिंग है ये लिमिट। व्हेन x जीरो है तो t कितना भाई, और when x is equal to अपना व्हेन x की वैल्यू जब वन है तो t कितना, तो x जीरो है, x जीरो है तो t कितना, देखो ये जीरो हो गया, यहां से वन, t की वैल्यू कितनी आई वन, और जब वन है तो पांच और एक छह, t की वैल्यू कितनी आई छह। तो आप limit i is equal to क्या चल रहा है, टू बार है, लिमिट अप्लाई करेंगे, जहां जीरो था वहां वन और जहां वन था वहां पे सिक्स लिखेंगे, और x dx की जगह क्या लिखेंगे, dt by ten, तो dt by ten है, टेन को लिख देंगे बाहर, ठीक है। नीचे क्या है, five x square plus one, इसको क्या मान रखा है हमने, टी मान रखा है, क्लियर है। और dx, x और dx को तो हम लिख ही चुके, x dx को तो हमने लिख लिया dt by ten, to ये था ही बाहर, और इसको क्या लिखा है हमने, टी पुट कर रखा है, तो इसका integration ये दो से दो एक कम दो, दो पांच दस, वन बाई फाइव, और ये क्या हो गया लॉग टी, इसका क्या हो गया integration लॉग टी, और इस पे लिमिट अप्लाई कर देंगे वन से सिक्स, तो क्या हो जाएगा one by five log of क्या आ जाएगा six minus log of one, upper limit minus lower limit, clear है भाई, upper limit minus lower limit. अब इसको आप क्या लिख सकते हैं, देखो लॉग वन की वैल्यू क्या होती है जीरो, लॉग वन क्या होता है, आप लिखेंगे since log one is equal to zero, तो यहां ये जीरो हो गया, तो ये क्या आ गया one by five log six, यही क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा भाई, क्लियर है। लॉग को ये मोड में लिखते हैं क्योंकि लॉग में पॉजिटिव वैल्यू एग्जिस्ट करती है, इसलिए मोड लगा रखा है भाई इसमें, क्लियर। ये इसका आंसर हो गया है। ये था आपका फोर्थ पार्ट। अब फिफ्थ पार्ट देख लेंगे। देखो इसको इंटीग्रेट करना है तो ये भी ऐसा ही है, पूरे को ही पुट कर लेते हैं हम, ठीक है। ये थ्री जो दिख रहा है इसको हम बाहर ले लेते हैं। अगर हम बात करें इसकी तो इसको ऐसे लिख लें थ्री बार वन से टू, और ये क्या है x d x upon nine x square minus one. अब हम पुट कर लेंगे इसमें put nine x square minus one को टी पुट कर लें तो ये कितना हो जाएगा, एटीन एक्स हो जाएगा, ठीक है। और टी को करेंगे x के रिस्पेक्ट में d t by d x आएगा और डी एक्स यहाँ लिख लेंगे। ये एटीन जो है यहाँ की बजाय इधर लिख लें, यानी कि x डी एक्स की वैल्यू क्या आ गई, डी टी बाई एटीन। अब इसको बनाएं आप वैन लिमिट की बात कर लें आप, तो x के अकॉर्डिंग बात करें तो x वन है तो t कितना, और when x जब आपका वैल्यू है टू तो t कितना, तो x जब वन है तो t कितना, वन रखेंगे तो नौ में से एक जाएगा तो आठ, यानी कि t की वैल्यू हो गई आठ। और x दो है तो दो दूनी चार, नौ चौक छत्तीस में से एक जाएगा तो पैंतीस, ठीक है, t की वैल्यू थर्टी फाइव। तो लिमिट क्या बन गई, I is equal to क्या लिखेंगे, थ्री बार चल रहा है, जहां वन था वहां एट लिखना है, जहां टू था वहां थर्टी फाइव लिखना है, ठीक है। और x dx की जगह d t by eighteen, d t by eighteen, eighteen को तो बाहर लिख लूं, लिमिट पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, सॉरी लिमिट का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, कांस्टेंट है, ठीक है, तो बाहर लिख लेते हैं। अपॉन इसको nine x square minus one क्या है, टी है। अब तीन से इसको काट ले, तीन एकम तीन, तीन छिंग अठारह, यानी वन बाई सिक्स चल रहा है। इसको इंटीग्रेट कर लें तो लिखेंगे लॉग टी, ठीक है, और इस पे अब लिमिट अप्लाई कर देंगे आठ से पैंतीस, तो लिमिट अप्लाई करेंगे तो यहां से वन बाई सिक्स, ये क्या बना log of thirty five upper limit minus log of eight, ठीक है। इसको और ज्यादा लिखे तो वन बाई सिक्स और log m by sorry log m minus log n, log m by n होता है, तो इसको log of thirty five by eight ऐसे भी आप लिख सकते हैं। यही क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा one by six log of thirty five by eight. ये था आपका फोर्थ और फिफ्थ पार्ट, आप नोट कर लेंगे स्टूडेंट्स। अब इसका सिक्स्थ पार्ट देखिए भाई, Integration करना है माइनस वन से two, five x upon four plus x square की होल स्क्वायर है डी एक्स, एक्स के रिस्पेक्ट में। तो यहाँ पे ये ऐसा क्वेश्चन भी हमने पढ़ा है, हमने आपको बताया था जनरली करके कि ब्रैकेट जो दिख रही है उसको हम मान लेते हैं तो अपना काम बढ़ जाता है, ठीक है भाई। यहाँ भी देखें, देखो ये प्रैक्टिस बेस बता रहे हैं हम, ऐसा नहीं है कि रटा रटा आप देखिए ब्रैकेट को पुट कर लें और सब क्वेश्चन हो जाएंगे, ये प्रैक्टिस बेस है, ठीक है भाई। अब यहाँ पे भी <clears throat> देखें तो फोर प्लस एक्स स्क्वायर है, हम क्यों कह रहे हैं ये बात बन जाएगी, फोर का जीरो होना है, एक्स स्क्वायर का टू एक्स आएगा और ऊपर अपने को एक्स डी एक्स दिख भी रहा है तो अपना काम बढ़ने वाला है। तो फोर प्लस एक्स स्क्वायर को हम पुट कर लेंगे, फोर प्लस एक्स स्क्वायर को आप टी पुट कर दें, ये ब्रैकेट के अंदर जो दिख रहा है उसको, तो इसका डिफ्रेंशिएशन करें, इसका जीरो, इसका two x is equal to इसका क्या हो गया d t by d x, वो डी एक्स यहां आ जाएगा।
और हमें तो टू नहीं चाहिए तो x d x is equal to d t by two लिख देंगे, ठीक है। यहाँ पे इसको फाइव भी नहीं चाहिए तो इस फाइव को बाहर लिख लेंगे। यहाँ पे पहले लिमिट अब, अब किसके अकॉर्डिंग बना लें, टी के अकॉर्डिंग। व्हेन ये किसके लिए अकॉर्डिंग थी, एक्स के अकॉर्डिंग। यहाँ जो लिखा रहेगा उसके अकॉर्डिंग रहेंगी ये। अगर यहाँ थीटा लिखा है तो थीटा के अकॉर्डिंग, एक्स लिखा है तो एक्स के अकॉर्डिंग, पी लिखा है तो पी के अकॉर्डिंग होंगी, ठीक है। अब यहाँ पे ये एक्स के अकॉर्डिंग है तो x is equal to minus one तो टी कितना, और when x is equal to two है तो टी कितना। X is equal to minus one है तो यहाँ रखो भाई माइनस वन का स्क्वायर प्लस का वन आएगा तो फोर और वन कितना होगा फाइव, और x की वैल्यू टू रखेंगे तो दो दूनी चार और चार कितना होगा आठ। तो अपनी लिमिट जो है वो क्या बन जाएगा, देखो ये फाइव है, इसको तो मैं बाहर लिख लेता हूं, देखो इसको इसकी बजाय यहाँ की बजाय यहाँ लिख ले, कोई दिक्कत नहीं है, मैंने उसका दूसरा स्टेप कर लिया है ये, ठीक है। फाइव को बाहर लिख लेना है आपने, ये दूसरा स्टेप आप क्वेश्चन का बना सकते हैं। अब यहाँ पे फाइव बार लिमिट अप्लाई करें तो जहां माइनस वन लिखा था वहां फाइव लिखना है, जहां टू लिखा था वहां एट लिखना है, ठीक है। X d x, x d x को डी टी बाई टू लिखेंगे, डी टी बाई टू बाहर लिख दे टू को, अपॉन ये फोर प्लस एक्स स्क्वायर क्या है टी, और टी का क्या होना है स्क्वायर, टी का होना है स्क्वायर डी टी, क्लियर। अब यहाँ पे फाइव बाई टू, फाइव से एट, ये ऊपर जाएगा तो टी की माइनस टू हो जाएगा भाई डी टी। ये देखो डी टी हम दो बार लिख गए हैं, एक ही बार है ये, क्लियर है <clears throat> भाई। टी के रिस्पेक्ट में तो कर रहे हैं, एक्स डी एक्स को ही तो डी टी बाई टू लिखा है तो डी टी बाई टू तो ये बाहर लिख दिया। अब इसको ऊपर ले गए, ऐसा नहीं है कि आप इसको लॉग ऑफ टी स्क्वायर लिख दें, ऐसा कुछ भी बना दें भैया, ऐसा नहीं होगा। अगर आपने ऐसा बना दिया है तो आ, क्या आप डिफ्रेंशिएट करके देखेंगे तो ऐसा आ जाएगा? नहीं आ पाएगा, ठीक है, गलत रहेगा। तो सबका एक मेथड है करने का, उसी अकॉर्डिंग आपने करना है, ऐसे नहीं सीधा लॉग ऑफ टी स्क्वायर लिख दें, ठीक है। वो खाली टी होता या मतलब एक लीनियर टर्म के रूप में होती तो आप लिख सकते थे लॉग ऑफ करके। अब यहाँ पे इसको ऊपर लेके गए और अब इसको इंटीग्रेट करें तो इसमें एक जोड़ेंगे और वही नीचे, यहाँ क्या हो जाएगा I is equal to five by two. अब Integration देखें t raise to minus two का क्या होगा, इसमें एक जोड़ देंगे और वही नीचे इसमें एक जोड़ेंगे तो क्या आएगा टी की पावर माइनस वन, और यही नीचे माइनस वन तो वो माइनस मैं यहां लगा लूं, ठीक है, और इस पे लिमिट अप्लाई कर दें five to eight, five to eight, clear है भाई। अब आगे देखें इसको, देखो फाइव बाई टू, ये जो माइनस है इसको आप बाहर लिख सकते हैं क्योंकि कांस्टेंट ये आप ये माने कि माइनस वन है, कांस्टेंट पे लिमिट का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, ठीक है। ये माइनस तो हमने बाहर लिख लिया और ये टी इनवर्स लिखा है, इसको मैं वन बाई टी लिख सकता हूं और पावर है फाइव से एट। अब पहले अपर लिमिट अप्लाई करें, ठीक है, और फिर लोअर लिमिट, यहाँ one by eight minus one by five. अब कर दें भाई minus five by two, LCM ले इसका तो फोर्टी एलसीएम आ जाएगा, यहाँ कितना आएगा आठ पंजे चालीस पांच, और यहाँ पांच अठे चालीस, ठीक है। माइनस का five by two into minus three by forty, minus minus क्या हो गया प्लस, तो ये कितना हो जाएगा पांच से कट जाएगा पांच अठे चालीस, तो थ्री बाई सिक्सटीन, यही क्या हो जाएगा इसका आंसर। ये था आपका सिक्स्थ पार्ट, आप नोट कर लेंगे स्टूडेंट्स। अब इसका सेवंथ पार्ट देखिए भाई, इंटीग्रेट करना है zero to one e raise to x upon one plus e की power two x d x को, ठीक है। अब यहाँ पे देखें तो हम क्या करेंगे, देखो अगर e की टू एक्स को अगर आप पुट करते हैं और इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं तो e की x का e की x आता है डिफ्रेंशिएशन, ऐसे e की टू एक्स का क्या आएगा, e की टू एक्स आएगा इंटू टू आएगा, टू एक्स का टू आएगा, ठीक है। लेकिन हमें तो ऊपर e की x ही चाहिए, e की टू एक्स तो नहीं चाहिए, तो हम इसको क्या लिखेंगे, पहले तो I is equal to, आप इसको लिख सकते हैं जीरो से one e raise to x upon one plus e raise to x की स्क्वायर, ठीक है भाई। e की x दो बार है, e की x इंटू ई की x, तो बेस सेम है तो पावर ऐड होके e की टू एक्स बन गया वापिस dx। अब हम क्या करेंगे, e की x को पुट कर लेंगे, e की x को t पुट करें भाई, तो डिफ्रेंशिएट करें तो e की x का e की x और t का x के रिस्पेक्ट में, बोथ साइड किसके रिस्पेक्ट में कर रहे हैं हम, x के रिस्पेक्ट में, तो ये तो ये हो गया t का dt by D x आएगा, वो dx यहां लिख लेंगे। अब यहां देखिए तो e की x dx यहां दिख रहा है अपने को, t में कन्वर्ट हो जाएगा। अब हम लिमिट्स भी चेंज कर लें, किसके अकॉर्डिंग, t के according. When x is equal to, ये किसके लिए, x के लिए, तो x जीरो है तो t कितना, और when x जब वन है, x is equal to one है तो t कितना, तो x जीरो है, x जीरो है तो t कितना आ जाएगा, देखो x की पावर यहाँ पे e की पावर जीरो यानी कि वन, t की कितना आएगा वन, और अगर वन है तो कितना आएगा e raise to power one यानी e आएगा। क्लियर भाई। अब यहाँ पे आ जाएं, i is equal to integration of, जहां जीरो था वहां वन लिखना है, जहां वन था वहां e लिखना है आपने। E raise to x d x को क्या लिखेंगे, dt लिखेंगे, अपॉन वन प्लस ई की x को क्या माना है, t माना है, तो t का क्या हो गया स्क्वायर। क्लियर। अब यहां पे कर देता हूं मैं इसको, i is equal to इसका integration one upon one plus t square का टेन इनवर्स टी हो गया, क्या हो गया टेन इनवर्स टी, और इस पे लिमिट अप्लाई कर देनी है आपने वन से ई, ठीक है। अब upper limit minus lower limit, तो अपर लिमिट अप्लाई करेंगे तो tan inverse e minus tan inverse one, upper limit minus lower limit, तो यहां क्या आ गया, ये तो टेन इनवर्स ई रहेगा माइनस टेन इनवर्स वन कब होता है पाई बाई फोर पे, ठीक है।
यही क्या हो जाएगा इसका आंसर। ये आप नोट कर लेंगे सेवंथ पार्ट को। अब इस क्वेश्चन का लास्ट पार्ट देखिए भाई, इंटीग्रेट करना है हमने 4 से 9 रूट एक्स अपॉन 30 माइनस एक्स की पावर थ्री बाई टू है और इस सारे की होल स्क्वायर है, ठीक है। इसको एक्स के रिस्पेक्ट में क्या करना है, इंटीग्रेट, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, देखो हम क्या कर लेंगे, यहाँ पे क्या दिख रहा है अपने को, रूट एक्स दिख रहा है और यहाँ पे एक्स की पावर थ्री बाई टू भी दिख रहा है, दिख रहा है ना। तो अगर आप इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो थ्री बाई टू आगे आ जाएगा और एक इसमें से कम होगा, तो यहाँ एक्स की पावर आधी आधी का मतलब अंडर रूट ऑफ एक्स ही बनेगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हमने वैसे भी आपको बताया कि जनरली हम ब्रैकेट को मान लेते हैं तो 30 को भी मान लेंगे क्योंकि उसका डिफ्रेंशिएशन जीरो ही होने वाला है। तो आप पुट कर लेंगे, क्या पुट कर लें, 30 माइनस एक्स की पावर थ्री बाई टू को टी पुट कर लें, तो डिफ्रेंशिएट करें इसका जीरो, इसका क्या हो जाएगा थ्री बाई टू आगे एक्स की पावर वन, थ्री बाई टू में से एक कम जाए, एक कम होगी तो आधी बचेगी, यानी कि root x is equal to t का एक्स के रिस्पेक्ट में d t by d x आएगा, वो डी एक्स यहां लिख लेता हूं, क्लियर। अब हमें ये माइनस थ्री बाई टू इधर नीचे, हमें चाहिए रूट एक्स डी एक्स जो ऊपर दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ क्या हो गया, root x d x is equal to minus two by three of d t बन गया भाई। अब यहाँ आ जाए आप, लिमिट भी चेंज कर ले आप, टी के अकॉर्डिंग बना ले, when x is equal to 4 है तो टी कितना, और जब x, जब x कितना है 9 है तो टी कितना करो। x जब 4 है तो t कितना आएगा, यहां से देखो भाई 30 माइनस यहां पे 4 रख लेंगे x की जगह की पावर थ्री बाई टू। अब आप इसको सोल्व करें, यही तो t आएगा, तो इसको मैं 30 माइनस इस 4 को 2 का स्क्वायर लिख सकता हूं, और इसकी पावर क्या है थ्री बाई टू, तो ये इससे मल्टीप्लाई होगा, 2 से 2 कट जाएगा, यानी कि 2 की पावर 3, 2 की पावर 3 कितनी होगी 8, दो दूनी चार दूनी आठ, तो ये कितना बच गया यहां से 22, कितना आया 22, यानी कि x की वैल्यू, ये t की वैल्यू आ गई 22, क्लियर। अब हम वैल्यू रखते हैं क्या, 9, तो यहाँ पे 9 रखोगे, 9 की पावर थ्री बाई टू, तो 9 को 30 माइनस थ्री का स्क्वायर लिख दिया जाए और थ्री बाई टू इसकी पावर तीन, दो से दो कट गया, तीन की पावर तीन, तीन की पावर तीन का मतलब कितना हो गया सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन, तो यही आ गया ना अपना टी, ठीक है। ये क्या आ गया टी की वैल्यू कितनी 3, यहां से आ गई 3, क्लियर भाई। अब आगे देखते हैं, लिमिट अप्लाई कर दें। अब I is equal to, अब जहां 4 लिखा है वहां तो लिखें 22, क्लियर, और यहां पे जहां 9 लिखा है वहां लिखें 3, और क्या है अपना रूट एक्स डी एक्स की जगह क्या लिखेंगे minus two by three d t, तो माइनस टू बाई थ्री तो बाहर निकाल दूं मैं, डी टी और ये क्या है नीचे अपॉन ये सारे को टी मान रखा है, टी का स्क्वायर चल रहा है भाई। इसको ऊपर लेके जाएं तो माइनस टू बाई थ्री और ये लिमिट है ट्वेंटी टू से थ्री, इसको ऊपर लेके जाएंगे तो टी की माइनस दो होगी डी टी। क्लियर। अब कर दो इसको इंटीग्रेट, इसमें एक जोड़ देंगे तो I is equal to minus two by three, ये क्या हो जाएगा integration t की माइनस दो का, टी की माइनस एक अपॉन माइनस एक, तो ये माइनस यहां लगा लूं और इसकी पावर क्या है, ये लिमिट है, इसकी लिमिट कितनी है ट्वेंटी टू और यहाँ कितना है थ्री। क्लियर भाई। अब आगे देखें, हम ये जो माइनस है इसको तो बाहर ले लेते हैं क्योंकि लिमिट का ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट पे लिमिट का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, तो माइनस ये इधर आएगा तो ये प्लस टू बाई थ्री बना देगा, और इसको मैं टी इनवर्स को वन बाई टी लिख लूं और लिमिट अप्लाई कितना ट्वेंटी टू है, यहाँ थ्री है। अब कर दे लिमिट अप्लाई, पहले अपर लिमिट तो वन बाई थ्री बन गया, माइनस लोअर लिमिट तो वन बाई ट्वेंटी टू बन गया। क्लियर भाई। यहाँ पे टू बाई थ्री, यहाँ देखें तो कितना एलसीएम आ जाएगा सिक्सटी सिक्स ही आएगा, तो ये कितना आ जाएगा दो तीन छः ट्वेंटी टू और यहाँ से तीन आ जाएगा, तो कितना आ गया यहाँ से टू बाई थ्री इंटू यहाँ बच गया नाइनटीन, ठीक है, अपॉन सिक्सटी सिक्स। क्लियर भाई। अब इसको काट लें, जित, जितना कटता है दो से ये कितना आ जाएगा तैतीस, थर्टी थ्री, ठीक है। तो ये कितना आ गया अपना नाइनटीन बाई और तैतीस को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइनटी नाइन आ जाएगा, ठीक है। <clears throat> यही क्या हो जाएगा इसका आंसर। देखिए इससे ज़्यादा तो आप इसको काट नहीं सकते। ये था फ्रेंड्स आपका इसका लास्ट पार्ट। अगर आपको वीडियो समझ आ रही है तो प्लीज़ आप हमारी मेहनत को देख के चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और अपने फ्रेंड सर्कल में भी ज़्यादा से ज़्यादा बताएं। Thanks for watching my videos.